हम Anthropocene में जी रहे हैं, लेकिन इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ ये है कि हम अपने ग्रह के खिलाफ हो रही आवरणीय हिंसा के युग में जा पहुँचे हैं। छियासठ मिलियन वर्ष पहले एक एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकरा गया। यह डायनासोरों के विलुप्त होने का कारण बना और इसने एक नए युग पेलियोसीन की नींव डाली। अब मनुष्य ने एक और युग Anthropocene की शुरुआत कर दी है। अब की बार हम स्वयं एस्टेरॉयड बन चुके हैं। प्रकृति के प्रति हमारी उपेक्षा ने एक पर्यावरणीय बहुसंकट खड़ा कर दिया है, जो जलवायु परिवर्तन से लेकर सामूहिक विलुप्ति से जुड़ी आपदाओं का एक भयावह संयोजन है। मेरी पुस्तक Educating for the Anthropocene पूछती है कि इस युग में जीने की तैयारी करने के लिए शिक्षा हमारी मदद कैसे कर सकती है। इस सवाल का जवाब खोजते हुए मैं भारत में पशुलोक और दक्षिण अफ्रीका में वेंटवर्थ तक चला गया। इन जगहों पर जाकर ऐसा लगा जैसे मैंने किसी टाइम मशीन में कदम रख दिया हो। ये भविष्य की वह झलक थी जो जल्द ही पूरी दुनिया को दिखाई दे सकती है। मेरे चारों ओर फैले विशाल बांधों और धुएँ की चिमनियों ने ये स्पष्ट कर दिया कि पृथ्वी का चेहरा ही अब मनुष्य का चेहरा है। लेकिन भारत और दक्षिण अफ्रीका के युवाओं ने मुझे ये भी दिखाया कि पर्यावरणीय सक्रियता कितनी ताकतवर हो सकती है। पशुलोक और वेंटवर्थ के युवाओं व सक्रियतावादी की बात ध्यान से सुनने पर मुझे ये समझने में मदद मिली कि पर्यावरणीय विनाश से निपटने के लिए हमें शिक्षा पर पूर्ण विचार करना पड़ेगा। उन्होंने मुझे सिखाया कि प्रगति की शुरुआत ये समझने से होती है कि दांव पर क्या लगा हुआ है। इससे हमें भविष्य की गहरी परवाह करने में मदद मिलती है। जब हम परवाह करने लगते हैं तो कुछ बेहतर चीज़ों की कल्पना कर सकते हैं। ये दृष्टि धारण करके हम इसे दूसरों को भी बता सकते हैं। और जब हम साथ मिलकर कार्रवाई करते हैं तो बेहतर भविष्य एक हकीकत बन सकता है। शिक्षा में Anthropocene को बदल डालने की शक्ति मौजूद है, लेकिन अर्थव्यवस्था बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय शिक्षा का इस्तेमाल संस्कृति व राजनीति के उन संकटों को समझने और उनका सामना करने में युवाओं की मदद करने की ज़रूरत है, जिनका हाथ हमारे ग्रह की विनाश में है। हमें सक्रियतावादी और शिक्षक और शिक्षक को सक्रियतावादी के रूप में मान्यता देनी चाहिए। ये परिवर्तन अत्यंत महत्वपूर्ण है। बेहतर भविष्य की कल्पना करने का समय यही है। Educating for the Anthropocene पढ़कर और ज़्यादा पता लगाइए।